हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में खान सर के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए हिस्ट्री के स्पेशल नोट्स, जिसमें कि Maratha samrajya को देखने वाले हैं। आप में से जो भी लोग नए हो, अगर आप खान सर के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए नोट्स का क्लास देखना चाहते हो, आप प्लेलिस्ट आकर चेक करिए। रोशन सर है ज्ञान बिंदु, उनके द्वारा बायोलॉजी वगैरह है और भी काफ़ी सारे नोट्स हैं। अगर उनका भी क्लास देखना हो फिर से आप प्लेलिस्ट आइए। फाइनली अगर आपको अपने एग्जाम के लिए अच्छे से तैयारी करना है तो एक बार प्लेलिस्ट आकर चेक करिए। आपके लायक अगर क्लास हो सारे क्लास को आप ज़रूर देख लीजिएगा। आपको पता है Maratha samrajya काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के व्यू से, जिसमें कि आपका पेशवा का काल, कौन कौन से बाजीराव जो बालाजी बाजीराव वगैरह थे, इन सब के बारे में यहाँ पे आप एक नज़र देखते चलिए। पहला वाला आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, दूसरा था, तीसरा था, इन सारे कुछ को आज के क्लास में आप देखने वाले हो। आज का यह क्लास काफ़ी ज़बरदस्त आपके एग्जामिनेशन के व्यू से होने वाला है। तो आइए स्टार्ट करते हैं Maratha samrajya के पॉइंट नंबर फर्स्ट से। मराठों के पूर्वज राजस्थान के सिसोदिया वंश के सूर्यवंशी राजपूत थे। समझ लीजिए अच्छे से, मराठों के पूर्वज अगर पूछेगा, राजस्थान के सिसोदिया वंश के सूर्यवंशी राजपूत हुआ करते थे। महाराष्ट्र की भक्ति आंदोलन तथा औरंगजेब की कट्टर धार्मिक नीति मराठों के उदय का कारण बनी। ध्यान रखें, महाराष्ट्र की भक्ति आंदोलन और औरंगजेब की कट्टर धार्मिक नीति मराठों के उदय का कारण बनता है। Maratha samrajya की स्थापना शिवाजी के द्वारा किया गया था। किसने किया था Maratha samrajya की स्थापना? शिवाजी के द्वारा किया गया था। शिवाजी का जन्म 20 अप्रैल 1627 ईस्वी को पूना के निकट शिवनेर नामक स्थान पर होता है। शिवाजी का जो जन्म है ना, 20 अप्रैल 1627 को। कब होता है शिवाजी का जन्म? 20 अप्रैल 1627 को। कहाँ पर? पूना के निकट, पूना के पास में शिवनेर नामक स्थान पर हुआ था। इनके पिता शाहजी भोसले तथा माताजी जीजाबाई इनके गुरु कोंडदेव थे। इनके पिता शाहजी भोसले तथा माता जीजाबाई इनके गुरु कोंडदेव, आपको नाम याद रखना है। इनके आध्यात्मिक गुरु के बारे में पूछेगा तो रामदास थे। इनके आध्यात्मिक गुरु कौन थे? रामदास। शिवाजी की सौतेली माँ का नाम तुकाबाई था। शिवाजी की जो सौतेली माँ थी ना, उनका नाम तुकाबाई था। क्या नाम था? तुकाबाई। किसका नाम था? शिवाजी की सौतेली माँ का नाम। शिवाजी के पिता जो शाहजी भोसले को आपने देखा, ये पहले अहमदनगर के शासक के यहाँ नौकरी पर थे। जब अहमदनगर पर मुगलों का अधिकार हो गया तो शाहजी भोसले जो शिवाजी के पिता हैं, ये बीजापुर के शासक के यहाँ नौकरी करने लगे और अपनी अपेक्षित पत्नी जो कि जीजाबाई थी तथा जो पुत्र थे शिवाजी, इनको पूना की जो जागीर है ये सौंप दिए थे।
शिवाजी के जीवन पर सर्वाधिक प्रभाव उनके माता जीजाबाई तथा गुरु कोंड देव का पड़ा। शिवाजी के जीवन पर सबसे ज़्यादा अगर प्रभाव पूछेगा तो उनके माता जीजाबाई और गुरु कोंड देव का पड़ता है। शिवाजी दक्षिण भारत में मुस्लिम शासक के स्थान पर हिंदू साम्राज्य वड़ा करना चाहते थे, मतलब तैयार करना चाहते थे। शिवाजी ना दक्षिण भारत में मुस्लिम शासक के जगह पर हिंदू साम्राज्य खड़ा करना चाहते थे, ध्यान रखें। शिवाजी को पहाड़ी चूहा के नाम से जाना जाता है। अगर सवाल में पूछे पहाड़ी चूहा चूहा के नाम से किसे जानते हैं, शिवाजी बताइएगा। शिवाजी ने गुरिल्ला पद्धति या इसे आप छापामार पद्धति कहते हो, इनका प्रयोग अपने युद्ध अभियान में किया। इस पद्धति में रुक रुक कर तथा अचानक हमला किया जाता है। शिवाजी ने गुरिल्ला पद्धति को अहमदनगर के शासक मलिक अंबर से सीखा। शिवाजी ने गुरिल्ला पद्धति को अहमदनगर के शासक मलिक अंबर से यह सीखे थे। शिवाजी ने अपना प्रथम सैन्य अभ्यास 1643 में बीजापुर के विरुद्ध किया और तोरण का किला जीत लिया। शिवाजी ने अपना प्रथम सैन्य अभ्यास 1643 ईस्वी में बीजापुर के विरुद्ध किए थे और तोरण का किला को जीत लिए थे। शिवाजी ने पन्हाला, कोल्हापुर और पुरंदर का किला भी जीत लिए थे। शिवाजी ने, ध्यान रखिएगा, पन्हाला, कोल्हापुर और पुरंदर का किला भी जीते थे। शिवाजी ने बीजापुर के सेनापति अफजल खां की हत्या कर दिए थे। शिवाजी बीजापुर के सेनापति अफजल खां की हत्या कर दिए थे, ध्यान रखें। सोलह सौ संतावन में, 1657 में शिवाजी की मुलाकात औरंगजेब से होती है। शिवाजी औरंगजेब से संधि करना चाहते थे, किंतु औरंगजेब ने स्वीकार नहीं किया था। औरंगजेब ने शिवाजी को पराजित करने के लिए कई अभियान चलाए थे। औरंगजेब शिवाजी को पराजित करने के लिए बहुत सारे अभियान चलाए थे, अभियान वो किए थे, स्टार्ट किए थे। शिवाजी ने औरंगजेब के मामा शाइस्ता खां को पराजित कर दिया। शिवाजी ने औरंगजेब के जो मामा थे शाइस्ता खां, इनको पराजित करते हैं। सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में शिवाजी ने सूरत को पहली बार लूट लिया। सोलह सौ चौंसठ में शिवाजी सूरत को पहली बार क्या करते हैं, लूटते हैं। ध्यान रखने वाली बात क्या है, सूरत मुगलों के समय बहुत बड़ा औद्योगिक केंद्र हुआ करता था। सूरत को जब शिवाजी लूटे तो औरंगजेब शिवाजी के विरुद्ध एक बड़ा अभियान भेजा। इस अभियान का नेतृत्व राजा जय सिंह कर रहे थे। इस अभियान में शिवाजी पराजित हो गए। शिवा सूरत को जब शिवाजी लूट लेते हैं ना, तो औरंगजेब क्या करता है, क्या करता है कि शिवाजी के लिए ना एक अभियान, मतलब एक कहिए कि सेना भेजता है।
इस सैन्य अभियान का जो रा, जो राजा थे वो जय सिंह नाम याद रखेंगे, यही थे। इस अभियान में शिवाजी पराजित हो जाते हैं। शिवाजी और जय सिंह के बीच में 5 जून 1665 ईस्वी को पुरंदर की संधि होती है। सवाल आपने देखा होगा, पुरंदर की संधि के बारे में पूछा जाता है। 5 जून 1665 को शिवाजी और जय सिंह के बीच में यह होता है। पुरंदर की संधि के तहत शिवाजी को जीते गए शिवाजी को जीते गए जो 35 किला था उसमें से 23 किला मुगल को लौटाना पड़ा। इस संधि के तहत शिवाजी ने अपने पुत्र संभाजी को औरंगजेब की सेवा में भेजा और खुद अगले वर्ष 1666 में औरंगजेब से मिलने आगरा पहुंचे। परंतु औरंगजेब ने धोखा से शिवाजी को जयपुरी महल यानी कि आगरा में कैद कर लिया था। अच्छा, आप लोगों को यहाँ पे ये ध्यान आ रहा है कि सोलह सौ जो छियासठ ईस्वी में किसी का जन्म होता है, कोई अच्छे कहिए कि नामी काफ़ी फेमस नाम है, धर्म से रिलेटेड अगर आपको याद आ रहा हो तो अच्छी बात है। शिवाजी बहुत जल्द भेष बदलकर सोलह सौ छियासठ ईस्वी में फलों की टोकरी में बैठकर जयपुरी महल से भाग गए। कहाँ से? जयपुरी महल से। कौन भागे? शिवाजी। कब? सोलह सौ छियासठ में फल की टोकरी में बैठ करके। सोलह सौ सत्तर ईस्वी यानी कि चार वर्षों के बाद शिवाजी ने सूरत का सूरत को दोबारा लूट लिया। फिर सोलह सौ चौहत्तर यानी फिर चार वर्षों के बाद शिवाजी ने रायगढ़ के किला में अपना राज्याभिषेक करवाया और छत्रपति की उपाधि धारण की। कहाँ पर? रायगढ़ के किला में। क्या करते हैं? अपना राज्याभिषेक और छत्रपति की उपाधि धारण करते हैं। शिवाजी का राज्याभिषेक गंगा भट्ट, जिसे आप विश्वेश्वर नाम से भी जानते हो, नामक पंडित के द्वारा करवाया गया। गंगा भट्ट मूल रूप से काशी यानी कि बनारस का रहने वाला, ध्यान रखेंगे, रहने वाला यह थे। शिवाजी का सैन्य अभियान कर्नाटक के विरुद्ध 1676 में होता है। औरंगजेब कभी भी शिवाजी को पराजित नहीं कर सका। अंत में सोलह सौ नवासी में औरंगजेब ने पुनः जजिया कर लगा दिया। जजिया कर का विरोध करने वाला एकमात्र शासक का नाम अगर पूछेगा, शिवाजी थे। विवश होकर औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दे दी। 12 अप्रैल 1680 ईस्वी आ जाता है। फिर इसको शिवा, इस टाइम में शिवाजी की मृत्यु हो जाती है। शिवाजी की जीवनी बखर नामक पुस्तक में लिखी गई है। शिवाजी की जीवनी कहाँ पर? बखर नामक पुस्तक में लिखी गई है। इस पुस्तक में शिवाजी के उपलब्धियों के साथ साथ मराठाओं के बारे में भी जानकारी मिलती है। अब यहाँ पे शिवाजी के उत्तराधिकारी में आप देखिए, साई बाई होते हैं, फिर संभाजी, फिर साहू जी, आपका यहाँ पे सोयराबाई, फिर आपका राजा राम और शिवाजी सेकेंड। फिर शिवाजी के मृत्यु के बाद संभाजी जो पन्हाला के किला में कैद थे, वे वहां से भागकर Maratha samrajya के छत्रपति बनते हैं। ध्यान रखें, शिवाजी के मृत्यु के बाद संभाजी कहाँ पर? पन्हाला के किला में कैद थे। कहाँ पर कैद थे? पन्हाला के किला में। यहाँ से भागकर ये Maratha samrajya के छत्रपति बनते हैं। सोलह सौ छियासी ईस्वी में संभाजी ने औरंगजेब के विद्रोही पुत्र अकबर सेकेंड को, अकबर जो द्वितीय थे, इनको शरण दे दिए, जिस कारण औरंगजेब ने संभाजी को यातना देकर मार दिया और उनके पुत्र साहू जी को बंदी बना लेता है। संभाजी के बाद राजा राम शासक बना, किंतु सत्रह सौ ईस्वी में राजा राम की भी मृत्यु हो जाती है। संभाजी के बाद राजा राम बनते हैं शासक, लेकिन सत्रह सौ ईस्वी आते आते राजा राम की भी मृत्यु हो जाती है। राजा राम की पत्नी थी ताराबाई। ताराबाई ने अपने अल्पायु मतलब छोटे से जो मतलब उनके पुत्र थे शिवाजी सेकेंड, इनको शासक बना दिए और खुद उसकी संरक्षक बन जाती हैं। राजा राम की पत्नी ताराबाई ने अपने अल्पायु पुत्र शिवाजी सेकेंड, शिवाजी द्वितीय को शासक बना दी, खुद इसकी संरक्षक संरक्षक बन गई। साहू जी जो मुगल दरबार में कैद थे, यानी कि संभाजी के जो पुत्र थे, इनको बहादुर शाह ने मराठा शक्ति को कमजोर करने के लिए छोड़ दिया। साहू जी ने शिवाजी सेकेंड, शिवाजी द्वितीय को पराजित करके छत्रपति यानी कि शासक ये बन जाते हैं, किंतु सत्रह सौ उनचास में शाहजी की फिर मृत्यु हो जाती है। शाहजी की मृत्यु होती है सत्रह सौ उनचास ईस्वी में। इनके मृत्यु के बाद मराठा प्रशासन की सारी शक्ति किसके हाथ में? पेशवा के हाथ में आ जाता है। अब पेशवा का काल देखिए, पेशवा का जो टाइम पीरियड है सत्रह सौ तेरह से अठारह सौ अठारह तक चलता है। पेशवा वंशागुणत वंशानुगत था, इसका निवास पुणे में था। बालाजी विश्वनाथ तेरह सौ सत्रह सौ तेरह से बीस तक रहते हैं ये पेशवा। देखिए बालाजी विश्वनाथ, इन्हें पेशवा साहू जी ने बनाया, इन्हीं के सहयोग से साहू जी छत्रपति बने। साहू जी ने इन्हें सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में अपना प्रतिनिधि बनाकर मुगल शासक फर्रुख सियार के दरबार में भेज दिया। फर्रुख सियर ने छत्रपति के पद को मान्यता दे दिया। इस संधि को मराठा शासक का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। सत्रह सौ बीस ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो जाती है। बालाजी विश्वनाथ इन्हें पेशवा साहू जी ने बनाया। इन्हीं के सहयोग से साहू जी क्या होते हैं? छत्रपति बनते हैं। साहू जी ने इन्हें सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में अपना प्रतिनिधि बनाकर मुगल शासक फर्रुख सियार के दरबार में भेजा। फर्रुख सियार ने छत्रपति के पद को मान्यता दे दिया। इस संधि को मराठा मराठा शासक का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। सत्रह सौ बीस ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु हो जाती है।
1720 में आ जाते हैं बाला ये बाजीराव प्रथम। यह बालाजी विश्वनाथ के पुत्र थे। इन्हें लड़ाकू पेशवा भी कहा जाता है। किन्हें? बाला, ये आपके जो बाजीराव प्रथम थे इनको। शिवाजी के बाद गुरिल्ला पद्धति का सर्वाधिक प्रयोग बाजीराव प्रथम के ही द्वारा किया गया था। बाजीराव प्रथम ने 1728 में हैदराबाद के शासक निजाम उल मुल्क को हराकर उनसे मुंशी शिवगांव की संधि किया था। सवाल पूछा जाता है कि मुंशी शिवगांव की संधि किसने? तो बाजीराव प्रथम ने 1728 में हैदराबाद के शासक निजाम उल मुल्क को हला, हरा करके ये करते हैं। बाजीराव प्रथम ने छत्रपति साहू से कहे कि आओ इस पुराने वृक्ष की जड़ों पर वार करें, शाखाएं तो स्वयं गिर जाएगी। इस पर साहू जी ने यह प्रतिक्रिया दिया कि आप निसंदेह ही एक योग्य पिता के योग्य पुत्र हैं। आपके प्रयासों से Maratha samrajya का पताका कटक से अटक तक लहराए जाएंगे। बाजीराव प्रथम ने सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी में मात्र 500 घुड़सवार को लेकर के मुगल शासक मोहम्मद शाह पर आक्रमण कर दिए और दिल्ली को पूरी तरह से लूटा और मोहम्मद शाह से एक संधि की, जिसके तहत 5 लाख प्रति वर्ष लेकर विदेशी आक्रमण के समय सैन्य मदद देने का वचन दिया गया। किसके ओर से? मोहम्मद शाह के ओर से। सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में आ जाइए, यहाँ पर ईरान और एशिया का जो नेपोलियन कहे जाने वाला नादिर शाह था, ये दिल्ली पर आक्रमण कर दिया, किंतु बाजीराव ने भी कोई सैन्य मदद नहीं दिया था। बाजीराव ने पुर्तगालियों से सालसेट तथा बसीन महल छीन लिया। बाजीराव हिंदू पद पदशाही की स्थापना करना चाहते थे। बाजीराव का संबंध मस्तानी नामक एक मुस्लिम महिला से था। साहू जी जो हैं बाजीराव प्रथम के समय ही पूरे Maratha samrajya को 5 परिसंघ में बांट दिए थे। कौन कौन से थे? बड़ौदा यहाँ के शासक थे जो गायकवाड़ थे, पूना में पेशवा थे, नागपुर में भोसले थे, इंदौर में होलकर थे और ग्वालियर में सिंधिया थे। अब आ जाइए बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव को नाना साहब के भी नाम से जाना जाता है। इनके समय Maratha samrajya का सर्वाधिक विस्तार होता है। यही कारण है कि बालाजी बाजीराव को शिवाजी के बाद मराठा का दूसरा संस्थापक कहा जाता है। सत्रह सौ उनचास में छत्रपति साहू जी की मृत्यु हो जाती है और 1750 में संगोला के संधि के तहत छत्रपति के पद को समाप्त कर दिया गया और Maratha samrajya पूरी तरह से पेशवा के अधीन हो गया। सत्रह सौ बावन ईस्वी में झलकी की संधि के द्वारा हैदराबाद के निजाम ने मराठों की अधीनता स्वीकार कर लिया।
चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को अफगान सेनापति अहमद शाह अब्दाली ने मराठों के साथ पानीपत का तृतीय युद्ध किया। इस युद्ध में मराठों का नेतृत्व सदाशिवराव भाऊ और विश्वासराव भाऊ ने किया था। ये दोनों युद्ध में लड़ते हुए मारे गए और इस युद्ध में मराठा बुरी तरह से पराजित हो गए। मराठों के पराजय की खबर सुनकर पेशवा बालाजी बाजीराव की मृत्यु हो गई। इतिहासकार सिडनी ओपन ने कहा कि पानीपत का तीसरा युद्ध यह सिद्ध नहीं कर सका कि भारत में किसका शासन होगा, लेकिन यह जरूर सिद्ध कर दिया कि भारत में किसका शासन नहीं होगा। माधव नारायण राव। इसके समय Maratha samrajya की खोई शक्तियां दोबारा मिलने लगी। यह एक योग्य पेशवा थे। इसने मुगल शासक शाह आलम दूसरे सेकेंड जो थे दूसरे वाले, इनको दोबारा मुगल गद्दी पर बैठाया, जो कि अहमद शाह अब्दाली के डर से दिल्ली छोड़कर दिल्ली छोड़कर भाग गए थे। किंतु इसी वर्ष माधव नारायण की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, सत्रह सौ इकसठ बासठ याद रखिए। फिर आ जाइए नारायण राव। इसका कार्यकाल बहुत छोटा था। इसके चाचा रघुनाथ ने इनकी हत्या कर दी है। किसके? नारायण राव के। सत्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर तक ही ये रहे थे। फिर आ जाइए महा माधव राव सेकेंड, सत्रह सौ तिहत्तर से पंचानवे तक इनका समय था। यह अल्पायु था, अतः इसे सहायता करने के लिए बार भाई परिषद का गठन किया गया। यह परिषद बारह मंत्रियों का एक समूह था। इसमें सबसे प्रमुख नाना फडणवीस तथा महादजी सिंधिया थे। नाना फडणवीस को मराठों का मैकियावेली कहकर पुकारा जाता था। नाना फडणवीस को मराठों का मैकियावेली के नाम से आप जानते हैं। रघुनाथ राव, जिसे आप रघोबा के भी नाम से जानते हो, इन्होंने खुद पेशवा बनने के लिए अंग्रेजों के साथ सत्रह सौ पचहत्तर में सूरत की संधि कर ली और अंग्रेजों को उपहार में वसीन तथा सालसेट दे दिया, किंतु बाद में अंग्रेज अपने वादे से मुकर गए। अंग्रेजों तथा मराठों के बीच यही तनाव आंग्ल मराठा युद्ध का रूप लिया और तीन आंग्ल मराठा युद्ध हो जाता है। पहला वाला आंग्ल मराठा युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से बिरासी तक चला। यह युद्ध महादजी सिंधिया की अध्यक्षता में सालाबाई के संधि के तहत सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में समाप्त हुआ। देखिए यहाँ पे क्या एक सवाल बनता है ना, यह जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध है किस संधि के तहत यह समाप्त हुआ था? तो यहाँ पे क्या बताइएगा, सालाबाई के संधि के तहत सत्रह सौ बिरासी में पहला आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त होता है। इस संधि के तहत अंग्रेजों ने बार भाई परिषद को मान्यता दिया तथा माधव नारायण दूसरे यानी कि द्वितीय को पेशवा स्वीकार कर लिया। सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में महादजी सिंधिया तथा माधव नारायण द्वितीय की मृत्यु हो गई और अगला पेशवा बाजीराव सेकेंड बन जाते हैं। फिर अब बालाजी जो सेकेंड है इनका कार्यकाल रहता है सत्रह सौ पंचानवे से अठारह सौ अठारह ईस्वी तक। यह अंतिम पेशवा था। इसके समय दूसरा वाला आंग्ल मराठा युद्ध होता है। इस पेशवा ने अंग्रेजों की अधिका जो अधीनता है स्वीकार कर ली। आ जाइए अब द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध पर। अठारह सौ तीन से अठारह सौ छह तक ये चलता है। यह युद्ध वसीन की संधि के तहत समाप्त होता है। देखिए कुछ याद करिए या ना करिए, इसे याद करिए। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ तीन से छह तक चला और वसीन की संधि के तहत ये समाप्त होता है। इस संधि के तहत पेशवा बाजीराव द्वितीय ने अंग्रेजों की अधिक जो अधीनता है स्वीकार कर ली। इस संधि को भोसले, होलकर तथा सिंधिया ने स्वीकार नहीं किया और यह तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध का कारण बनता है। दूसरा आंग्ल मराठा युद्ध जो कि अठारह सौ तीन से छः तक चला ना, इसमें इस संधि को ना भोसले, होलकर और सिंधिया जो हैं ये स्वीकार नहीं करते हैं। सिंधिया कहाँ के थे? ग्वालियर के थे ना, स्वीकार नहीं करते हैं और यह तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध का कारण फिर से बन जाता है। अब जो तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध होता है ये होता है अठारह सौ सत्रह और अठारह के समय में। यह युद्ध पुणे की संधि के तहत समाप्त हुआ और इस युद्ध के समाप्ति के बाद पेशवा बाजीराव सेकेंड को अंग्रेजों ने पेंशन भोगी बना दिया और उसे कानपुर जो बिठूर जगह था वहीं पर भेज दिया। इसी पेशवा बाजीराव सेकेंड का दत्तक पुत्र यानी कि गोद लिया हुआ जो पुत्र थे वो थे नाना साहब। बाजीराव सेकेंड के बाद इसे भी पेंशन दिया जा रहा था, किंतु लॉर्ड डलहौजी ने उनका पेंशन को बंद करके बंद कर दिए थे। यही कारण था कि नाना साहब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लिए थे। समझ गए नाना साहब जो आए थे क्यों भाग लिए थे। तीसरा वाला आंग्ल मराठा युद्ध के बाद हुई संधि। देखिए पूना में एक संधि होता है जहाँ पे प्रशासक कौन थे? पेशवा थे, संधि था पूना की संधि। नागपुर में होता है जहाँ पर भोसले प्रशासक रहे थे और नागपुर की संधि के नाम से आप इसे जानते हो। इंदौर में होलकर थे, मंदसौर की संधि होती है और ग्वालियर में सिंधिया थे जो कि ग्वालियर की संधि करते हैं। तीसरा वाला आंग्ल मराठा युद्ध होने के बाद का यह संधि है।
बड़ौदा का गायकवाड़ के साथ कोई संधि नहीं की गई क्योंकि यह तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में शामिल नहीं था। कह रहा है कि बड़ौदा का जो गायकवाड़ है इसके साथ कोई संधि नहीं की गई क्योंकि यह तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में शामिल नहीं था। इसे स्वतः ही अंग्रेजों की अधिकार अधि, अधीनता जो है इन्होंने स्वीकार कर ली थी। वर्ष 1818 आते आते मराठा शक्ति समाप्त हो गई और मराठा क्षेत्र पर अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है। आइए अब पिंडारी को समझिए। पिंडारी ये मराठा की छोटी टुकड़ी थी। यह जंगलों में रहती थी तथा छापामार युद्ध, जिसे गुरिल्ला युद्ध कहते हो, करके अंग्रेजों से ये लड़ा करती थी। कौन? पिंडारी। मैलकम ग्रे नामक इतिहासकार ने पिंडारियों को मराठा का कुत्ता कहा है और यहाँ पे ये पॉइंट वीवीआई है, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि पिंडारियों का अंत किसने किया है। लॉर्ड हेस्टिंग्स के द्वारा पिंडारियों का अंत किया गया था। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने पिंडारियों का अंत कर दिया था। आइए अब मराठे, मराठों का जो सैन्य व्यवस्था था इसे समझते हैं। मराठों का मुगलों से संघर्ष शाहजहां के काल से ही प्रारंभ हो जाता है। मराठों के पास 250 किला था, जिसमें से कि 23 किले को शिवाजी ने पुरंदर की संधि के तहत मुगलों को दे दिया था। शिवाजी ने पुर्तगालियों से लगभग 200 तोप खरीदे थे। शिवाजी ने कर्नाटक के कोलाबा में नौसेना का गठन किया था। मराठा सैनिकों को धार्मिक स्थल, बच्चे, महिला तथा आम नागरिकों पर आक्रमण करने पर निषेध यानी कि मना कर दिया गया था। मराठा सैनिक इन सब पे आक्रमण नहीं करते थे। शिवाजी के घुड़सवारों को दो भागों में बांटा जाता है, एक था बरगीर, दूसरा था सीहलदार। बरगीर जो है यह अस्थायी घुड़सवार थे और नियमित रूप से सेना में रहा करते थे। सिहलदार यह अस्थायी घुड़सवार थे, यह युद्ध के समय सेना में रहते थे। शिवाजी के समय सबसे मजबूत स्थानीय अस्थायी सेना हुआ करते थे, जिसे पागा कहा गया है। शिवाजी के समय में सबसे मजबूत अस्थायी सेना थे, इसे क्या नाम दिया गया था? पागा, पागा कहा जाता था। मराठा प्रशासन व्यवस्था। मराठा प्रशासन की शुरुआत शिवाजी ने की है। उन्होंने प्रशासन के लिए आठ मंत्रियों की नियुक्ति की है, जिन्हें संयुक्त रूप से अष्ट प्रधान कहा जाता है। अष्ट प्रधान शिवाजी याद रखिए। मराठा प्रशासन में सबसे बड़ा पद छत्रपति का होता था, उसके बाद में पेशवा का पद आता था। अष्ट प्रधान में क्या क्या थे आठ प्रमुख? देखिए, पेशवा यह छत्रपति के बाद सबसे महत्वपूर्ण पद था। इसका कार्य छत्रपति की अनुपस्थिति में प्रशासन की देखरेख करना था। इस समय प्रधानमंत्री को पेशवा कहा जाता था। दूसरा है मजुमदार, जिसे आप अमात्य भी कहते हो। यह वित्त मंत्री का पद था जो राजस्व का लेखा जोखा रखते थे। आपने अगर प्रैक्टिस सेट लगाया होगा तो आपको ध्यान होगा, पूछा जाता है कि मजुमदार या फिर अमात्य जो है ये मराठों के समय में कौन से पद पर काम करते थे, क्या थे नहीं थे बताइए। सर ए नौबत, यह सेनापति का पद होता था। सर ए नौबत के लिए आपको याद रखना है, सेनापति का यह पद हुआ करता था। सुमत, यह विदेश मंत्री का पद था। सुमत विदेश मंत्री को कहा जाता था। इसका कार्य विदेशी राज्यों से तालमेल बनाना होता था। वाक्यान्वीस, यह सूचना गुप्तचर तथा संधि करने वाले मंत्री हुआ करते थे। चिटनीस, इसका कार्य पत्राचार व्यवस्था को देखना था। किसका? चिटनीस का काम। पंडित राव, यह धार्मिक मामलों की देखरेख करते थे। न्यायाधीश न्याय व्यवस्था की देखरेख किया करते थे। मराठों का राजस्व व्यवस्था को समझिए। मराठों की कोई व्यवस्थित राजस्व व्यवस्था नहीं थी। मराठों की कोई भी राजस्व व्यवस्था जो है व्यवस्थित नहीं था। शिवाजी का राजस्व व्यवस्था मलिक अंबर के राजस्व व्यवस्था से ली गई थी। शिवाजी के समय राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत अगर पूछेगा कृषि कर यानी कि भूमि कर हुआ करता था। शिवाजी ने भूमि कर को 33% से बढ़ा करके 40% कर दिया था। शिवाजी के समय सबसे महत्वपूर्ण कर अगर पूछेगा चौथ और सरदेशमुखी हुआ करता था। शिवाजी के समय सबसे महत्वपूर्ण करों में से चौथ और सरदेशमुखी था। चौथ क्या था? चौथ यह शिवाजी अपने पड़ोसी देश से लेते थे। यह कुल कृषि का एक बटे चार भाग हुआ करता था। सरदेशमुखी शिवाजी यह कर अपने ही देश की जनता से लेते थे। इस कर को देने वाला इस बात को स्वीकार करता था कि उसके देख देश के प्रमुख शिवाजी ही हैं। यह कर कुल कृषि के एक बटे दस भाग पर लिया जाता था। Maratha samrajya की सबसे छोटी इकाई गांव था, जिसका प्रधान पटेल हुआ करता था। Maratha samrajya की सबसे छोटी इकाई गांव था और इसका प्रधान पटेल हुआ करता था। Maratha samrajya की राजभाषा मराठी थी। स्मिथ ने शिवाजी के राज्य को डाकुओं का राज्य कहा था। जो स्मिथ है, इन्होंने शिवाजी के राज्य को डाकुओं के राज्य के नाम से संबोधित किया था।
आप आ जाइए कहाँ पे, वन लाइनर पर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो भी पॉइंट अभी के समय में आपने नहीं देखा है उसे भी इंक्लूड किया गया है वन लाइनर क्वेश्चंस में। गुरिल्ला युद्ध का जो पथ प्रदर्शक है कौन था? शिवाजी। गुरिल्ला युद्ध का पथ प्रदर्शक का नाम क्या बताइएगा? शिवाजी थे। शिवाजी के प्रशासन में पेशवा कहा जाता था, प्रधानमंत्री को कहा जाता था पेशवा। चौथ क्या था? पड़ोसी राज्यों पर शिवाजी के द्वारा लगाया गया भूमि कर हुआ करता था। मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक किसे कहा जाता है? बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। याद करते चलिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसीलिए थोड़ा स्लो स्लो से यहाँ पे बताया जा रहा है आपको। यूरोपीय शक्तियों में किसने शिवाजी को तोप प्रदान की थी? अंग्रेजों ने। शिवाजी ने मुगलों की किस संधि के द्वारा किलों को हस्तांतरित किया? पुरंदर की संधि के तहत। शिवाजी का राज्याभिषेक कहाँ पर हुआ था? रायगढ़ में। किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? औरंगजेब के शासनकाल में। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? रायगढ़। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ? रायगढ़ थी। पानीपत का तीसरा लड़ाई 1761 में हुआ था। किसके बीच में? पेशवा बाजीराव सेकेंड और अहमद शाह अब्दाली के बीच में। शिवाजी सर्वाधिक प्रभावित थे जीजाबाई से। अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किस शासक के शासनकाल में था? शिवाजी के। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार का नाम पेशवा बाजीराव सेकेंड था। लॉर्ड वेलेजली के द्वारा सहायक संधि लाया गया था, इसको स्वीकार करने वाला पहला मराठा का नाम पूछेगा पेशवा बाजीराव सेकेंड बताइए। वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान ने 1659, सोलह सौ उनसठ में शिवाजी को जिंदा या मुर्दा पकड़कर लाने के लिए भेजा था? अफजल खां को भेजा गया था। शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? आगरा में। शिवाजी का जन्म होता है शिवनेर के दुर्ग में। शिवाजी औरंगजेब के आगरा दरबार में कब उपस्थित हुए? 1666 में। चलिए आप लोग कमेंट करके बताइए, 1666 में कोई एक धार्मिक व्यक्ति रहे हैं जिनका के जन्म हुआ था, नाम अगर पता हो तो कमेंट जरूर करके बताइए। संभाजी के बाद मराठा शासन को किसने सरल और कारगर बनाया था? बालाजी विश्वनाथ ने। शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों को मामलों की देखरेख किया करता था वह कौन था? सुमंत था।
शिवाजी के अष्टप्रधान का जो सदस्य विदेशी मामलों को देखरेख करता था, सुमंत करता था। शिवाजी के समय में अष्टप्रधान कहा जाता था किसे? आठ मंत्रियों की एक परिषद को कहा जाता था अष्टप्रधान। शिवाजी ने कब छत्रपति की उपाधि धारण करके अपना राज्याभिषेक करवाया था? जून 1674 में। शिवाजी का अंतिम सैन्य अभियान था कर्नाटक अभियान। शिवाजी के द्वारा अंतिम सैन्य अभियान जो है, लड़ाई जो किया गया था वो कर्नाटक अभियान के तहत आप इसे जानते हो। शिवाजी को पहाड़ी चूहा व साहसी डाकू की संज्ञा किसने दिया था? औरंगजेब ने। 1775 से बिरासी के समय में पहला वाला आंग्ल मराठा युद्ध का क्या परिणाम हुआ था? तो किसी भी पक्ष की जीत नहीं हुई थी। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ? 75 से लेकर के बिरासी तक में। किसके शासनकाल में पहला वाला आंग्ल मराठा युद्ध होता है? माधवराव नारायण के समय में बताना है। दूसरा वाला आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 6 तक चला। तीसरा वाला आंग्ल मराठा युद्ध 1817 और 18 में हुआ था। बताइए इनके समय में मराठी पेशवा कौन थे? बाजीराव सेकेंड। Maratha samrajya का अंतिम पेशवा बाजीराव सेकेंड। किसे अंतिम महान पेशवा के नाम से जानते हैं? माधवराव को। शिवाजी के बाद किसने गुरिल्ला युद्ध का संचालन किया? बाजीराव प्रथम किए थे यहाँ पे। किस मराठा पेशवा को मैकियावेली कहा जाता है? नाना फडणवीस को क्या कहा जाता है? मैकियावेली की संज्ञा दी गई थी। किसने पानीपत के तीसरे युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? सदाशिवराव सिंधिया ने। किसने पानीपत के तीसरे वाले युद्ध में संगठित मराठा सेना का नेतृत्व किया? सदाशिवराव सिंधिया ने। किसने पुर्तगालियों से सालसेट एवं बेसिन के द्वीपों को छीना? बाजीराव प्रथम ने। Maratha samrajya की सबसे बहादुर महिला का नाम ताराबाई। शिवाजी ने मजबूत नौसेना का गठन किया। शिवाजी का प्रथम नौसैनिक बेड़ा कहाँ पर स्थापित था? कोलाबा में था। मराठा राज्य के संस्थापक कौन थे? शिवाजी। शिवाजी के पिता का नाम क्या था? शाहजी भोसले। शिवाजी की माता का नाम क्या था? जीजाबाई। शिवाजी की माता का नाम क्या था? जीजाबाई बताइएगा। शिवाजी के गुरु कौन थे? समर्थ रामदास। शिवाजी के गुरु का नाम समर्थ रामदास। अफजल खां की शक्ति को कुचलकर शिवाजी ने किस दक्षिण राज्य पर अधिकार कर लिया था?
पन्हाला पर कर लिए थे, ध्यान रखें। घुड़सवार सेना का एक नियमित संगठन कौन था? पागा। घुड़सवार सेना का एक नियमित संगठन कौन था? पागा बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठा प्रशासन में सैनिकों की भर्ती, सेना का प्रबंध और अनुशासन कौन बनाए रखता था? सर ए नौबत आपको बता देना है। कौन? सर ए नौबत। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट बन सकते थे Maratha samrajya से आपने देखा। आशा है कि यहाँ तक आपको क्लास अच्छा लगा होगा और आप समझ गए होंगे सारी बातों को। तो अब लगा लीजिए टेस्ट और यहाँ पे आप 34 क्वेश्चंस को देखने वाले हो। जिस बात को ध्यान देने वाली बात है वह यह है कि 34 में से आप अभी कितना मार्क्स सही कर पाते हो। 34 क्वेश्चन बस देखना है, फिंगर पे आप काउंट करते चलिए। कम से कम, कम से कम कहा जा रहा है 27 या 28 तो अभी आपको लाना ही चाहिए। मिनिमम 28 अगर नहीं लाते हैं तो बहुत दिक्कत है, आपको अच्छे से क्लास को देखने की ज़रूरत है। रिपीट करके देखिएगा, 28 या 28 से आगे ज़रूर मार्क्स को अपना लाइए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, आपको टाइम भी दिया जाएगा अपना राइट आंसर सोचने के लिए। शिवाजी की जीवनी का नाम है, और हो सके तो कमेंट करके बताइएगा कितना सवाल का जवाब आप सही करते हो। शिवाजी की जीवनी का नाम बखर, बी राइट आंसर। शिवाजी के धार्मिक गुरु समर्थ दास के ग्रंथ का नाम बताएं, बी राइट, यहाँ पे डी राइट आंसर दसबोध। शिवाजी के व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव किसका था? बी राइट आंसर माँ जीजाबाई का रहा था। शिवाजी के राजनीतिक गुरु और संरक्षक का नाम ए कौनदेव। शिवाजी का जन्म पूना के समीप हुआ था, कहाँ पर? Shivner, option B right answer. Shivaji ने सर्वप्रथम बीजापुर से कौन सी किला को जीत लिया? सी राइट आंसर तोरण को। शिवाजी की राजधानी का नाम रायगढ़। शिवाजी की उपलब्धि निम्न में से सही है। देखिए, अफजल खां की हत्या सोलह सौ उनसठ में, शाइस्ता खां पर आक्रमण सोलह सौ तिरसठ में, सूरत की लूट सोलह सौ चौंसठ में। तीनों कथन सही है।
Option D right answer. Shivaji के संदर्भ में क्या गलत है? संदर्भ में क्या यहाँ पर है जो गलत है? पुरंदर की संधि 1665 में, आगरा की यात्रा छियासठ में, सूरत का जो दूसरा वाला लूट है 1670 में, सभी सही है, डी राइट आंसर। पुरंदर की संधि द्वारा मराठों ने तेईस किला मुगलों को दिया। यह संधि किसके बीच हुआ? अभी आपने देखा था ना, पुरंदर की संधि होता है, मराठा ने तेईस किले को फिर से वापस मुगल को मतलब दे दिया था। किसके किसके बीच में हुआ था बताइए, याद है ना? किसी एक इंसान ने जय सिंह को भेजा था शिवाजी के पास, तो ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा ना। गलत है, क्या गलत है? देखिए, शिवाजी के आठ मंत्री अष्टप्रधान कहलाए, पेशवा प्रधानमंत्री होता था, सुमंत होता था विदेश मंत्री, तो गलत तो है ही नहीं कुछ, डी टिक करेंगे। गुरिल्ला युद्ध पद्धति यानी कि छापामार युद्ध प्रणाली के प्रवर्तक थे शिवाजी। इनके बाद सबसे अधिक विकास किसने किया? इसका ये हो जाएगा, सबसे ज़्यादा इसका यूज किए थे ऑप्शन नंबर डी बालाजी बाजीराव प्रथम। औरंगजेब ने शिवाजी को जयपुर भवन में कैद कर लिया। यह भवन कहाँ पर है? यह भवन कहाँ? आगरा, उत्तर प्रदेश में था। बी राइट आंसर, थर्टीन का बी सही जवाब है। शिवाजी को पराजित करने के लिए औरंगजेब ने 1665 में निम्न में से किसे भेजा? ऑप्शन सी, औरंगजेब ने 1665 में जयसिंह को भेजा था। अभी जैसे लास्ट एक दो सवाल पहले आपने देखा था ना, औरंगजेब ने भेजा था और जयसिंह के साथ संधि हुई थी। मराठा के इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण महिला जो 1700 ईस्वी में गद्दी पर आई, नाम है उनका option number D Tarabai. Shivaji को राजा की उपाधि किसने प्रदान किया था? ए राइट आंसर औरंगजेब ने। 1674 में राजधानी रायगढ़ में शिवाजी को राज्याभिषेक काशी जो कि बनारस है, इसके किस पुरोहित ने करवाया था? पंडित गंगा भट्ट ने। Option B right answer. चौथ क्या था? चौथ था ऑप्शन नंबर डी, शिवाजी के द्वारा पड़ोसी राज्य से वसूल किए जाने वाला एक बटे चार भाग जो कर का था, ये था चौथ। लड़ाकू पेशवा किसे कहा जाता है? लड़ाकू पेशवा कहते हैं ऑप्शन बी बाजीराव प्रथम को। पहला आंग्ल मराठा युद्ध किस संधि द्वारा समाप्त हुआ? सी राइट आंसर सालबाई के तहत। पानीपत के तीसरा युद्ध जो कि 1761 में होता है, इसके संदर्भ में बताइए क्या सही है? शायद आप समझ गए होंगे, अब सभी हो जाएगा क्योंकि अहमद शाह अब्दाली ने मराठा को हरा दिया। इस युद्ध में मराठों का वास्तविक सेनापति सदाशिव राव भाऊ थे। इसमें मराठा तोपखाना का नेतृत्व इब्राहिम खां गर्दी ने किया था। सभी कथन 1761 के पानीपत के तीसरे युद्ध के संदर्भ में सही है। अंतिम छत्रपति और पेशवा कौन थे? अंतिम छत्रपति और पेशवा के लिए आपको ऑप्शन नंबर छत्रपति थे शाहजी अप्पा साहेब और पेशवा थे बाजीराव सेकेंड। किसने शिवाजी राज्य को डाकू राज्य कहा? स्मिथ ने। बी राइट आंसर हो जाएगा। किसने? अच्छा देखिए, शिवाजी ने तोप और गोला बारूद किससे प्राप्त किया था? 24 का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, फ्रांसीसियों से। शिवाजी तोप और गोला किससे? फ्रांसीसियों से प्राप्त किए थे। किसके समय में पेशवा का पद वंशानुगत हो गया था? बालाजी बाजीराव के समय में। सी राइट आंसर है। किसने सतारा को राजधानी बनाया था? सतारा को राजधानी राजा राम बनाए थे। छत्रपति और मराठा कुल वतम्मा की उपाधि किसने धारण किया था? सी राइट आंसर शिवाजी ने। छत्रपति और मराठा कुल वतम्मा की उपाधि शिवाजी धारण किए थे। शिवाजी का नौसेना जो जलबेरा था वह कहाँ पर स्थित था? Colaba. Option C right answer हो जाएगा, कोलाबा में था। शिवाजी के स्थानीय सेना को क्या कहते थे? पागा। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नंबर थर्टी पर आ जाइए। शिवाजी के राजस्व प्रशासन के संदर्भ में सही है, क्या सही है? देखिए, शिवाजी के राजस्व प्रशासन के बारे में कर 33 से बढ़ाकर 40% कर दिया गया था, सही था, अभी आपने देखा था। भूमि की नाप के लिए नामक के लिए मानक छड़ी यानी कि जो काठी है इसका प्रयोग किया जाता था और सरदेशमुखी कर 10% लेते थे। सभी कथन सही है, डी टिक करिएगा। निम्न में से नाना साहेब किनको कहा जाता था? नाना साहब कहते थे बालाजी बाजीराव को। नाना साहेब किसे कहते थे? बालाजी बाजीराव को। मराठों का मैकियावेली किसे कहा गया था? मराठों का मैकियावेली नाना फडणवीस को कहा गया था। मराठों का मैकियावेली नाना फडणवीस साहब थे। यहाँ पे मैच करके बताइए क्या सही होगा। देखिए, सिंधिया ग्वालियर राज, गायकवाड़ वंश जो है ये बड़ौदा पर, भोसले जो है नागा नागपुर पर थे। डी राइट आंसर होगा। आज का लास्ट क्वेश्चन, पेशवाओं का संस्थापक कौन था? पेशवाओं का संस्थापक ऑप्शन ए बालाजी विश्वनाथ सही जवाब है। पेशवाओं के संस्थापक का नाम बालाजी विश्वनाथ, ठीक कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ खान सर के द्वारा जो नोट्स तैयार किया गया है हिस्ट्री का, जिसमें कि Maratha samrajya को काफ़ी अच्छे तरीके से बताया गया है, उसे आप आज देखा।
आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छा लगा होगा। आप अगर अपना मार्क्स को काउंट करते चले, 34 में से कितना मार्क्स आपको आ रहा है, आप अभी कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्लास कैसा लगा बताइए, कैसा लगा क्लास। अगर आपको इस तरीके का और भी क्लास देखना है, प्लेलिस्ट आकर चेक कर लीजिएगा।